नमस्कारम सद्गुरू, आपने नमक की गुडिया बनने और समुद्र में डुक्की लगाने के बारे में बात की थी, लेकिन जब आप नमक की गुडिया हों, लेकिन अब तक आपने डुक्की नहीं लगाई है, तो वो उस्थिती कैसी होती है, क्या आप उस उस्थिती को बता अच्छा होता है जब इसे किसी चीज में थोड़ी मात्रा में मिलाया जाए, सिर्फ तभी जब वो घुल जाए. अगर आपको नमक का एक बड़ा टुकड़ा अपनी सांभर में मिला है, अगर ये घुल गया है, सिर्फ तभी अच्छा है. ये घुल गया है, अगर समंदर के साथ नहीं, तो कम से कम सांभर के साथ. जब ये किसी चीज में घुल जाता है, तो अच्छा होता है. अगर नमक का टुकड़ा बना रहता है, तो ये बुरा है. तो जीवन भी वैसा महसूस होगा. अगर आप अलग थलग रहते हैं, तो वैसा ही महसूस होगा. इस धर्ती पर ज्यादतर लोग पूर्ण सहजता का एक पल नहीं जानते हैं. आनंद को तो भूली जाएए, परमानंद भूल जाएए. किसी और चीज के बारे में भूल जाएए, वो ये भी नहीं जानते कि सहज होना क्या है. ये सबसे बुन्यादी चीज हैं. बहुत से अच्छे से खा लिया है, तो वो पूरी तरह से सहज होगा. लेकिन इनसान सहजता नहीं जानते हैं. ज्यादातर लोग नहीं जानते कि सहजता क्या है, इसलिए उन्हें इतनी बीमारिया होती हैं. हाँ? बस यहाँ यूँ ही बैठ पाने के लिए? बस यूँ ही बैठने के ल नहीं, हमेशा ओथल पुथल जारी रहते हैं, तो जीवन ऐसा ही होगा, क्यूंकि आप नमक से बहुत ज्यादा भरे हुए हैं, आप जानते हैं कि इन शब्दों का इस्तिमाल कई तरीकों से किया जाता है, जब हम नमक कहते हैं, तो ये एक तरह से सार है, अगर आप कहते हैं पृत्वी का नमक, इसका मतलब है कि आपने धर्ती का सार तत्व ले लिया है, तो जब हम कहते हैं आप एक नमक की गुडिया हैं, या अगर आप वैसे बन जाते हैं, तो ये सार है, फिलहाल आपके व्यक्ति व्यक्तित्व का सार पस आपके विचार, आपकी भावनाएं, आपकी राय, पूर्व धारणाओं का एक बंडल है जो आप धो रहें ये आपके व्यक्तित्व का सार है और ये आपके कर्मों से जबरदस्त रूप से प्रभावित है। व्यक्तित्व का सार बस वही है, जो आपको कल या पिछले पल के बारे में याद है। अगर हम आपकी याददाश्ट को बस आपके मन से ही नहीं, बलकि आपके शरीर सहित सभी स्तरों पर मिटा दें, अगर आप सारी याददाश्ट मिटा देते हैं, तो कहीं भी व्यक्ति जैसी कोई चीज नहीं होगी, अगर कोई व्यक्ति नहीं हो, तो बस जीवन होगा, अगर सिर्फ जीवन है, अगर आप जीवन के बस एक अंश के रूप में यहां बैठते हैं, तो आप जीवन के रूप में धड़केंगे, अगर आप जीवन के रूप मे नहीं होता, क्यूंकि ये अलग नहीं रह सकता है, और ना ही ये कभी अलग रहा है, हमेशा हर चीज के साथ एक होकर रहा है, ये सिर्फ आपका व्यक्तित्व ही है, जो अलग घटित हो रहा है, यही नमक है, आपके विचार, आपकी राय, आपकी फिलोसफी, आपकी विचारध जब आप अपने विचारों को जटिल कर देते हैं, तो ये एक विचार्धारा बन जाती है. आपकी भावनाएं जो उसी चीज की एक और अभिव्यक्ति हैं, आपके पूर्वग्रह उसी चीज की एक और अभिव्यक्ति हैं. वास्तव में आप अपनी यादाश्ट में के साथ हैं. हर पल आपका जीवन उस बारे में हैं जो खत्म हो गया है. हर चीज जो आप हैं, वो उस बारे में हैं जो पहले ही खत्म हो चुका है. तो चुकि आप मुर्दागर संभाल रहे हैं, तो आप एक खास उथल-पुथल की स्थिती में रहेंगे.